तो जैसे ही आप यहाँ पे देखें अपनी रिकॉर्डिंग को जब स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे आवर्स, मिनट्स एंड सेकंड्स जो हैं वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। बाद आपके पास जो है वो कितनी मेमोरी जो है वो फ्री है वो भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको अगर और भी इसके फंक्शन दिखाना चाहूँ, यहाँ पर मैं अपनी रिकॉर्डिंग को जो है वो अगर पॉज़ करना चाहूँ तो पॉज़ भी कर सकता हूँ और यहाँ पे स्टॉप करना चाहूँ तो स्टॉप भी कर सकता हूँ। वो बेसिकली इसकी लाइब्रेरी है जहाँ पर जो है वो आपकी सारी रिकॉर्डिंग्स वगैरह जो है वो यहाँ पे सेव रहेंगी। उसके बाद ये आपका जो है वो यहाँ पे वॉल्यूम का है, तो ये वॉल्यूम जो है वो आप यहाँ पे आ, कम ज़्यादा कर सकते हैं। आ, सबसे पहले आपके पास यहाँ पर जो है वो रिमूव एड्स का ऑप्शन है। ये तभी काम करेगा जब आप जो है वो एप्लीकेशन को ख़रीदेंगे। उसके बाद फिर जो है वो यहाँ पे स्टेटस बार का ऑप्शन भी है, तो ये भी डिसेबल है क्योंकि ये जो है वो अभी मेरी इतनी ज़रूरत में नहीं है, इसलिए मैंने उसको डिसेबल करके रखा है। बाद ऑडियो सोर्स है जो कि डिफ़ॉल्टेड है। उसके बाद आप नीचे जैसे ही आएंगे तो इसके बाद जो है वो रिकॉर्डिंग जो रिकॉर्डिंग का जो फॉर्मेट है वो वैसे जो डिफ़ॉल्टेड था वो मैं आपको यहाँ पे दिखा ले दिखा देता हूँ। था MP3 good quality, ठीक है, उसको मैंने हटा के और यहाँ पर मैंने लिखा है PCM, ठीक है, हाई क्वालिटी, इस पर मैंने इसको कर दिया। इसमें ही थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी आ जाती है आपकी रिकॉर्डिंग की। और इसी तरीके से यहाँ पर सिक्सटीन के एच जेड पर जो है वो डिफ़ॉल्टेड जो है वो यहाँ पे सेट था, मैंने वहाँ से हटा के इसको forty four K H Z C D quality में यहाँ पे इसको कर दिया, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की वॉइस रिकॉर्डिंग यहाँ पे करता है। यानी जो आपका जो आउटपुट है वो बहुत अच्छा निकल के आता है इसमें। और इसी तरीके से फिर आप यहाँ पर जो है वो रिकॉर्डिंग folder, ये भी वैसे डिफ़ॉल्टेड यहाँ पे ख़ुद ब खुद जो है वो सेट हो जाता है। अगर आपको अपनी तरफ से करना है तो आप यहाँ पर जो है वो चूज़ भी कर सकते हैं, अपना जो folder है वो भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। यहाँ आप अगर इस ऑप्शन को भी जो है वो आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे तो जैसे ही आपकी रिकॉर्डिंग जो है वो जब स्टॉप होगी तो फ़ौरन जो है ना आप आपके पास जो है ये पूछने लग जाएगा कि आपकी ये जो फ़ाइल है रिकॉर्डिंग वाली उसको कौन सी folder में सेव करना है। इसी तरीके से फिर रिकॉर्ड स्टीरियो, तो अगर इन केस जैसे आपके पास अगर कोई स्टीरियो माइक है, स्टीरियो माइक्रोफोन है, वहाँ से जो है वो आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो फिर आप इस ऑप्शन को जो है वो टिक मार्क कर सकते हैं। मेरे पास स्टीरियो माइक्रोफोन है इसीलिए मैंने इसको टिक मार्क किया है। इसी तरीके से फिर आप रिकॉर्ड ऑन स्टार्ट, तो जैसे ही आप अपनी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है वो यहाँ पे आपकी रिकॉर्डिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसी तरीके से फिर नीचे जो है एलईडी नोटिफिकेशन, तो जैसे ही अगर आपको कोई यहाँ पे अपडेट आएगा या कोई ऐप के थ्रू जो है वो कोई नोटिफिकेशन आपके पास आता है तो फ़ौरन जो है वो एलईडी नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल जाएगा। इसी तरीके से फिर आप यहाँ नीचे देखेंगे तो स्टॉप when लो मेमोरी, तो इसका ये फंक्शन है कि जैसे अगर आपके फ़ोन में मेमोरी कम हो जाती है तो ये ऑटोमेटिक जो है वो रिकॉर्डिंग करना बंद कर देगा। तरीके से आप नीचे देखें तो आपको दूसरा और ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे स्टॉप ऑन कॉल। तो ये भी वही चीज़ है। तो आपको जो है ना जब आपके पास कोई कॉल वगैरह आएगी तो ये ऑटोमेटिक जो है वो स्टॉप हो जाएगा। इसी तरीके से स्क्रीन ऑन, तो ये तभी काम करेगा जब आपने इस फंक्शन को ओपन करके रखा होगा या टिक मार्क करके रखा होगा। तो मतलब ये स्क्रीन जो है ना ये इसकी जो बेसिकली जो है वो ऑन होगी, इसीलिए जो है ना ये रिकॉर्डिंग और प्लेइंग दोनों के दरमियान जो है वो आज की आपकी स्क्रीन जो है वो ऑन रहेगी। इस आ, इस फंक्शन का बेसिकली ये मतलब है। Add to library, add to library का ये ये मीनिंग है कि जैसे आपने कोई रिकॉर्डिंग कर ली है तो वही रिकॉर्डिंग जो है वो आपकी ऑटोमेटिक जो है वो लाइब्रेरी के अंदर सेट हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.